दोस्तों, अगर आपको भी instagram पर कोई मैसेज करता है, जैसे आप उसके मैसेज को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद गाइज अगर आपको भी कुछ इस तरीके की एक नोटिफिकेशन देखने को मिल रही है review profile carefully, तो आप थोड़ा सावधान हो जाएं, थोड़ा अलर्ट हो जाएं। instagram का यही कहना है कि आप थोड़ा इस अकाउंट से सावधान रहें, थोड़ा अलर्ट रहें। तो क्यों आपको ये instagram ये नोटिफिकेशन सेंड करता है, इसका क्या कारण है, आज की इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखना गाइस, तभी आप समझ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे featuretech यूट्यूब चैनल में। चैनल पर हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे आप सामने देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने instagram अकाउंट को ओपन करके रखा है। अब गाइस जैसे यहाँ पर मैं मैसेंजर पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद ये सामने अकाउंट है जिस पे मुझे मैसेज आया है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ही गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आ रही है review profile carefully, ठीक है। आप नीचे भी पढ़ सकते हैं unusual behaviour, your request for money, your personal info, ठीक है। आपको instagram का कहना है ये पर्सन आपसे पैसे भी मांग सकता है या आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन भी मांग सकता है, ठीक है। आपको मैं बता दूंगा जो ये नोटिफिकेशन है ये सभी अकाउंट पे नहीं आती है, ये उन्हीं अकाउंट पे नोटिफिकेशन देखने को मिलती है या तो इन्होंने कोई स्कैम किया होता है या इसके अकाउंट पर काफ़ी सारी रिपोर्ट पड़ी है, ठीक है। उसके बाद ये नोटिफिकेशन instagram सेंड करता है, ठीक है, कि आपको भी अलर्ट करता है कि आप भी इस अकाउंट से थोड़ा सावधान रहें। अब गाइस नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है एक्शन यू कैन टेक, आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर instagram देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक नोटिस सेंड करता है, सेफ्टी नोटिस, ठीक है। ये आपको यहाँ पर कह रहा है या तो आप इसे रिस्ट्रिक्टेड कर दो या ब्लॉक कर दो या इस अकाउंट पर रिपोर्ट कर दो, ठीक है। यहाँ पर आपको ये तीन ऑप्शन देता है, या तो आप इस अकाउंट को रिस्ट्रिक्टेड कर दो या तो ब्लॉक कर दो या रिपोर्ट कर दो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं नीचे ऑप्शन आ रहा है ऑनलाइन स्कैम, ठीक है, आपके साथ कोई स्कैम भी हो सकता है, ठीक है। अगर कोई पर्सन आपका जान पहचान का है फिर भी ये नोटिफिकेशन आ रहा है तो आप इसे यहाँ से कट कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई अननोन पर्सन आपको मैसेज करता है और उसके अकाउंट पर ये नोटिफिकेशन आता है तो आप थोड़ा सावधान रहें, ठीक है। अगर आपको नहीं जानते हैं कि कौन है तो आपको इनसे बच के रहना है और आपको क्या करना है, इनको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है। अगर ये आपसे पैसे भी मांगते हैं तो आपको पैसे नहीं देने हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, एक्शन यू कैन टेक के ऊपर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर रिपोर्ट का ऑप्शन है, या तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं या ब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो ब्लॉक के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद नीचे ब्लॉक का ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है तो ये पर्सन यहाँ से ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी गाइज पूरी जानकारी जो आज की इस वीडियो में आपको बता दी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। featuretech यूट्यूब चैनल पर नए गए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।